सो हेलो नमस्कार दोस्तों, B A first year classes के अंदर आपका स्वागत है। और आज हम पॉलिटिकल साइंस जो पहला पेपर है उसकी क्लासेस शुरुआत कर रहे हैं, जिसका पहला पेपर जो आपका रहता है वो है पॉलिटिकल थ्योरीज यानी कि राजनीतिक सिद्धांत। और ये राजस्थान की सभी यूनिवर्सिटीज़ और कुछ बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में भी आप सिलेबस के हिसाब से देख लेना कि ये टॉपिक आप पे लगता है या नहीं लगता। राजस्थान के सभी विश्वविद्यालयों में ये समान रूप से उपयोगी है क्लासेज, ठीक है। और जो आज हम चर्चा करने वाले हैं जिस टॉपिक की वो है राजनीतिक सिद्धांत। इसी के बारे में यानी कि इसका अर्थ क्या होता है, इसकी परिभाषा क्या होती है और इसका महत्व क्या होता है, इसके पतन के क्या कारण रहते हैं। तो इससे संबंधित एक ना एक प्रश्न घुमा फिरा के कोई से भी इसमें से पूछा जा सकता है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, ठीक है। तो कुछ प्राइस मैंने रखी होगी दस बीस रुपये, वहाँ से आप परचेज़ कर लेना, ठीक है। और Telegram आप ज्वाइन कर लेना, बाकी सारी बहुत सारी जो है टुकड़ों के अंदर पीडीएफ आपको वहाँ पे मिले जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो फर्स्ट ईयर के अंदर देखिए आपको सबसे पहले तो अपना सिलेबस ज़रूर देख लेना है, चाहे आप क्लास देखें या ना देखें, सिलेबस आपको अपने हर सब्जेक्ट का पता होना ज़रूरी है। तो सिलेबस इस पीडीएफ में भी आपको दे रखा है और जिस भी यूनिवर्सिटी में आप पढ़ रहे हैं उसकी ऑफिशियल वेबसाइट से आप सिलेबस ज़रूर डाउनलोड कर लेना और वहाँ से मैच कर लेना। उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस साल अपने क्या क्या परीक्षा में आएगा, कितना नंबर है, ठीक है। और अब हम बात करते हैं, देखिए यूनिट फर्स्ट के अंदर जो राजनीतिक सिद्धांत रहने वाला है और इसी के बारे में हम जो भी ये सारी चीज़ें वो पढ़ेंगे, जैसे इसका क्या अर्थ है, इसकी प्रकृति कैसी रहती है, इसका महत्व क्या है और इसके कौन कौन से सिद्धांत है और जो भी इसके वैज्ञानिक विधि और सिद्धांत निर्माण की विधियाँ हैं वो भी हम चर्चा करने वाले हैं। साथ ही इसके क्या क्या पतन पतन के क्या कारण रह सकते हैं वो भी हम चर्चा करेंगे इसी वीडियो के अंदर। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपके 25 नंबर का सवाल है वो यहाँ से क्लियर हो जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए राजनीतिक सिद्धांत, इसका हम शुरुआत करने जा रहे हैं। देखिए राजनीतिक सिद्धांत, राजनीति सबसे पहले हम समझना चाहिए कि आखिरकार हम राजनीतिक सिद्धांत पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि सबसे पहले राजनीति क्या होती है। देखिए राजनीति हम बेसिक जो थ्योरी हम समझते हैं, अभी जैसे हम डेली हालचाल के अंदर पूछते हैं कि राजनीति क्या है, क्यों राजनीति कर रहा, तो वो राजनीति है, ठीक है। हालांकि उसको हम विस्तृत गहन अध्ययन देखें तो वो एकदम उसका सही अर्थ नहीं है। राजनीति का मतलब इस प्रकार आप माना जा सकता है कि हम जो भी चीज़ें अपने समाज को विकसित करने के लिए और अपनी जो परंपराएं वगैरह है उसको आदर्श रूप में स्थापित करने के लिए जो व्यवस्थाएं अपनाते हैं उसको हम राजनीति कह सकते हैं। और इसी के लिए हम सिद्धांत का निर्माण करते हैं, सिद्धांतों का निर्माण करते हैं ताकि हम एक बेहतर सामाजिक व्यवस्था का जो है सर्जन कर सकें, विकास कर सकें, ठीक है। इसी को हम राजनीतिक सिद्धांत कह सकते हैं। और इसका देखिए अब हम इसके अलग अलग अर्थ इसका अलग होता है, इसकी परिभाषाएं भी कुछ लोगों ने अलग दी है और इसकी प्रकृति अलग होती है, महत्व भी इसका कुछ से होता है, ठीक है। तो वो अब हम बारी बारी से देखते हैं। तो देखिए प्रश्न किस प्रकार पूछा जाता है एग्जाम में, निबंधात्मक प्रश्न की भी सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो देखिए प्रश्न आएगा राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ एवं महत्व बताइए, या अथवा में पूछ लेगा राजनीतिक सिद्धांत से आप क्या समझते हैं और इसकी उपयोगिता पर प्रकाश डालिए, अथवा में वो कैसे भी पूछ लेगा। और राजनीतिक सिद्धांत क्या है, सिद्धांत के लाभों का वर्णन कीजिए, यह भी प्रश्न है। इसके अलावा आपको यह भी पूछ सकता है कि राजनीतिक विज्ञान में राजनीतिक सिद्धांत की भूमिका स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार से घुमा फिरा के कोई सा भी प्रश्न पूछा जाएगा। बेसिकली इसका मतलब यही है कि आपको राजनीतिक सिद्धांत के बारे में यहाँ पे टिप्पणी करनी है, निबंध लिखना चार सौ शब्दों का, ठीक है। तो हम बारी बारी सभी चीज़ें करते चलते हैं।
तो सबसे ज़रूरी चीज़ हम देख लेते हैं राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ क्या है। देखिए, राजनीतिक सिद्धांत जो है वो राजनीतिक घटनाओं, तथ्यों और अवलोकन पर आधारित निष्कर्षों के समूह को कहते हैं। अर्थात राजनीतिक सिद्धांत के द्वारा सामाजिक व्यवस्थाओं और आदर्शवादी समाज का विवेचन किया जाता है। तो सबसे पहले तो मैं आपको माफ़ी चाहता हूँ, बैकग्राउंड में जो आवाज़ आ रही है मोर वगैरह की, तो गांव के इलाके में बहुत ज़्यादा ऐसी आवाज़ चलती है, तो इसको आप इग्नोर कीजिएगा। अब हम परिभाषा देखते हैं राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक सिद्धांत की। देखिए, राजनीतिक सिद्धांत से हम जो भी घटनाएं अपने आसपास घटती है, राजनीतिक घटनाएं होती है, और जो भी तथ्य वगैरह होते हैं, फैक्ट वगैरह होते हैं, जो भी चीज़ें अपने आसपास चल रही होती है, उनको हम मतलब उसको डिस्कस करते हैं, उनका निष्कर्ष निकालते हैं, क्यों हो रही है, क्यों, इनका क्या उपाय है, क्या समाधान है, वो सारी चीज़ें अगर हम चर्चा करते हैं, डिस्कस करते हैं, तो जो भी निष्कर्ष निकलता है उसको हम क्या कहते हैं, राजनीतिक सिद्धांत कहते हैं। कि कोई भी चीज़ जो भी समाज के अंदर घटित हो रही है वो आखिरकार क्यों हो रही है, किस प्रकार, क्या कारण है, वो सारी चीज़ों को हम क्या कहते हैं, राजनीतिक सिद्धांत कहते हैं। ठीक है, अब हम देखिए ये निष्कर्ष परस्पर संबंध होते हैं तथा इनके आधार पर वैसे ही तथ्यों और घटनाओं की व्याख्या या पूर्व कथन किया जा सकता है। नवीन घटनाओं एवं तथ्यों के संदर्भ में उक्त निष्कर्षों एवं उपलब्धियों में सुधार या संशोधन किया जाता है। अनुभव पर आधारित तथ्यों की जांच की जा सकती है तथा उन्हें दूसरे व्यक्तियों तक संचारित या प्रेषित किया जा सकता है। इस तरह राजनीतिक सिद्धांत राजनीति से निष्कर्षों का समूह है, यानी कि राजनीति और राजनीतिक सिद्धांत जो है वो एक दूसरे के आप कह सकते हैं पूरक है। ठीक है, फिर इसको हम छोड़ देते हैं, स्किप कर देते हैं, पीडीएफ में आप इसको पूरा पढ़ लेना क्योंकि पूरा पढ़ने का अपने पास टाइम नहीं रहता है। ठीक है, तो अब हम परिभाषा की बात कर लेते हैं। इतनी देर तो हम अर्थ देखा, अर्थ का मतलब यही होता है कि जो भी अपने समाज के अंदर घटित हो रहा होता है उसकी हम जो भी निष्कर्ष करते हैं, चर्चा करते हैं, उसको हम राजनीतिक सिद्धांत कहते हैं। अब परिभाषा की बात करते हैं तो परिभाषा में आपको किसी एक दार्शनिक का नाम लिख देना है, जो भी थिंकर होते हैं, पॉलिटिकल थिंकर, जो भी उनका नाम लिख लेना। तो मैंने यहाँ पे तीन चार नाम लिख रखे हैं हेडलाइंस के अंदर, इनमें से किसी एक की परिभाषा को आप याद कर लेना। ठीक है, तो चलिए मैं आपको किसी एक की बता देता हूँ। तो ये इस हैकर की बता देता हूँ मैं, एनडीयू हैकर के अनुसार राजनीति विज्ञान की राजनीतिक सिद्धांत की क्या परिभाषा है। देखिए, राजनीतिक सिद्धांत एक और बिना किसी पक्षपात के अच्छे राज्य तथा अच्छे समाज और दूसरी ओर राजनीतिक और सामाजिक वास्तविकताओं की पक्षपात रहित जानकारी की तलाश है। यानी कि वही घुमा फिरा के इनका अर्थ है, वही मतलब निकलता है और इनका जो है आप कह सकते हैं लैंग्वेज अलग अलग लिखी हुई है। ठीक है, और आप चाहें तो इनके दो अलग अलग थिंकर्स है वो भी आप पढ़ सकते हैं और ये पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है, Telegram वगैरह पर भी आपको उपलब्ध हो जाएगी। तो देखिए, राजनीतिक सिद्धांत की जो परिभाषा है इसके आधार पर हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत मुख्यतः दार्शनिक और व्यवहारिक दृष्टिकोण से राज्य का अध्ययन है, यानी कि दार्शनिक अध्ययन और व्यवहारिक दृष्टिकोण, ये दो प्रकार के दृष्टिकोण होते हैं राजनीतिक सिद्धांत के अंदर। तो इसके द्वारा हम राज्य का अध्ययन करते हैं। सिद्धांतों का संबंध केवल राज्य तथा राजनीतिक संस्थाओं की व्याख्या, वर्णन तथा निर्धारण से ही नहीं है, बल्कि उसके नैतिक उद्देश्यों का मूल्यांकन करने से भी है। इनका संबंध केवल इस बात का अध्ययन करना ही नहीं है कि राज्य कैसा है, बल्कि यह भी है कि राज्य कैसा होना चाहिए। सिद्धांत जो भी हम अध्ययन करते हैं इसका मतलब यह है कि हमें केवल इतना ही नहीं जानना है कि ये क्यों हो रहा है या फिर इसका क्या कारण है। हमको इसका जानने का कारण ये भी होता है कि भाई हम जो है राज्य कैसा होना चाहिए, मतलब उसका और आदर्श हम उसको कैसे बना सकते हैं राज्य को, इसी को हम राजनीतिक सिद्धांत कह सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं राजनीतिक सिद्धांत का जो महत्व है उसकी क्या उपयोगिता है और या फिर उसका क्या महत्व है। देखिए महत्व की बात करते हैं तो सबसे पहले हम इनका पॉइंट वाइज डायरेक्ट देख लेते हैं। तो सबसे पहला महत्व यही है कि सामाजिक परिवर्तन को समझने में सहायक होते हैं। तो हम जो भी अध्ययन हम करते हैं राजनीतिक सिद्धांतों का, तो हमें ये घटनाओं का पता चल जाता है। कैसे पता चल जाता है कि भाई पहले क्या था और अब क्या हो रहा है, मतलब परिवर्तन जो भी चीज़ें हो रही है समाज के अंदर और राजनीति के अंदर, तो उसका जो भी इम्पैक्ट है वो हमें पता चल जाता है। यानी कि सामाजिक परिवर्तन जो है उसको हमें समझने में मदद मिल जाती है राज सामाजिक समझौताओं के द्वारा, ठीक है। तो ये तो इसका पहला महत्व है। दूसरा महत्व इसका यह है कि राजनीतिक सिद्धांत की जो राजनीतिज्ञों, नागरिकों और प्रशासकों के लिए उपयोगिता है। ये सिद्धांत है जो राजनीतिक, जो पॉलिटिकल पॉलिटिशियंस होते हैं, नागरिक होते हैं, जो प्रशासक होते हैं, उनके लिए उपयोगी भाई किस प्रकार होगी? उपयोगी उनके इस प्रकार होगी भाई जो भी उन, उनको पता चल जाता है कि क्या कमी हो जाती है और क्या अभी हमारे पास जो भी समाज है, सिस्टम है, उसमें क्या अच्छाइयाँ हैं, राजनीति में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, तो उसको कहीं ना कहीं तो बेनिफिट मिलता ही इन सबको। भाई सम नागरिकों को भी मिलता है, पॉलिटिशियंस को तो मिलता ही है राजनीति का पर जो लाभ है, और जो प्रशासक है उनको भी फ़ायदा रहता है इस चीज़ का। भाई जानकारी होगी तो फ़ायदा ही होगा, जानकारी तो हमेशा ही मतलब फ़ायदा ही देती है। तो इसी प्रकार ये इसका दूसरा महत्व है। फिर तीसरा महत्व देखते हैं कि वास्तविकता का ज्ञान हो जाता है, रियलिटी का ज्ञान हो जाता है सामाजिक समझौते के द्वारा। भाई इससे हमें वास्तविकता के बारे में जानकारी मिलती है। राज, राजनीतिक सिद्धांत अपनी वैज्ञानिक विषय वस्तु के द्वारा अनुशासन में एकरूपता और संबद्धता का विकास करते हैं। इस प्रक्रिया में अनुशासनात्मक स्तर उच्चतर बनता है, जिससे अनेक घटनाओं तथा तथ्यों को समझने में सहायता मिलती है। वास्तविकता का हमें इस प्रकार से ज्ञान हो जाता है। भाई हमें जो भी हम सिद्धांत पढ़ते हैं तो उसको हमें अनुशासन के हिसाब से पढ़ते हैं, ऐसे नहीं कि कुछ भी कर लिया ऐसा वैसा। तो इस प्रकार में वास्तविकता का ज्ञान हो जाता है और वो एक वैज्ञानिक तरीके से ज्ञान होता है, तो ये हमें बहुत ज़्यादा काम आता है, ठीक है, सभी चीज़ों को। फिर अगला जो महत्व आता था वो है समस्याओं के समाधान में सहायक होता है। भाई समस्या क्या होगी तो वही हमें इसे अध्ययन करेंगे, सामाजिक समझौताओं का जो सिद्धांतों का अध्ययन करेंगे तो हमें समस्या पता चल जाएगी, और जब समस्या पता चल जाएगी तो उसका समाधान भी कहीं ना कहीं पता चल ही जाएगा, और वो भी हमें इनके अध्ययन करने से ही पता चल जाता है, ठीक है। ये चौथा महत्व है। और पांचवा महत्व जो है वो है वैज्ञानिक व्याख्या में सहायक। भाई वैज्ञानिक जो भी व्याख्या करते हैं, जो भी आप कह सकते हैं वैज्ञानिक दृष्टिकोण, उसमें भी हमें ये सहायता देते हैं। फिर छठा जो महत्व वो देखिए कि मानव समाज की प्रगति के लिए आवश्यक है। आवश्यक तो ये सबसे बड़ा पॉइंट है कि जो भी मानव को अगर विकास करना है, उनको उन्नति करनी है, आदर्श समाज स्थापित करना है, तो उसको जो भी है सामाजिक समझौता है उसमें सुधार करना पड़ेगा। उसमें राजनीतिक, संवैधानिक और वैज्ञानिक प्रगति में मतलब उसको सहायक सिद्ध होते हैं। कौन सिद्ध होते हैं? ये सामाजिक समझौते वाले सामाजिक सिद्धांत, राजनीतिक सिद्धांत, ठीक है। तो इस प्रकार ये छठा इसका महत्व है। सातवां महत्व है भविष्य की योजना में सहायक। भाई फ्यूचर की जो भी योजनाएं होंगी वो हम वर्तमान की राजनीतिक परिस्थितियों को हिसाब से देखकर बना सकते हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार की सातवां का महत्व है। अगर आपको क्या है कि मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ज़्यादा आपको मतलब पढ़ना नहीं है किसी भी चीज़ को, अगर आप नहीं पढ़ना चाहते हैं या समझ में नहीं आता। बहुत बार होता है जो स्टूडेंट होते हैं उनको क्या है कि ऐसी चीज़ें लैंग्वेज समझ में नहीं आती, तो आपको लैंग्वेज समझना नहीं है, लैंग्वेज को पढ़ना ही नहीं है। आपको जैसे मैं हेडिंग्स पढ़ा रहा हूँ आपको वैसे हेडिंग्स पढ़ लेना। हालांकि मुझे समझ में आता है, मगर मैं ऐसे आपको जो लैंग्वेज है वो मुझे पता है आपको समझ में नहीं आएगी और जो है ये कठिन लैंग्वेज है, तो इसलिए मैं आपको हेडिंग्स के माध्यम से डायरेक्ट समझा रहा हूँ ताकि आपके मेन मेन पॉइंट्स आपके क्लियर हो जाने चाहिए। बाकी आप अंदर से कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। वैसे भी कॉलेज एग्जाम में मैं आपको कह देता हूँ कोई भी आंसर राइटिंग आपके पड़ता नहीं है कि आंसर में आपने क्या लिखा है, वो आपको हेडिंग देख लेंगे, पेज नंबर देख लेंगे कितने पेज भरे हैं, ठीक है। तो वही आपका महत्व रखता है कॉलेज के अंदर, तो इसलिए मैं आपको मेन मेन पॉइंट्स पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। सॉरी, इसको एक बार ऐसे कर लेते हैं। तो आठवां में तो हम पढ़ रहे थे औचित्यपूर्ण सिद्ध करना, यानी कि कोई भी चीज़ को भाई सही है गलत है उसका तुक के साथ यानी कि फैक्ट के साथ उसको सिद्ध कर देते हैं, भाई प्रूफ कर देते हैं। कौन? राजनीतिक सिद्धांत के द्वारा हम किसी भी चीज़ को प्रूफ कर देते हैं कि ये ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, ठीक है, यानी कि इसका प्रूफ मिल जाता है। फिर नौवां महत्व आता है कि नवीन धारणाओं का विकास होता है, और दसवां आता है अनुशासन बनाए रखता है, और ग्यारह है संतुलनकारी भूमिका, ठीक है। ये इसके कुछ महत्व पॉइंट्स वगैरह है। तो अब विषय क्षेत्र की बात कर लेते हैं, यानी कि इसके कौन कौन से दृष्टिकोण होते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है और इसका प्रश्न आपसे लघुत्तरात्मक में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो पूछा जाएगा कि राजनीतिक सिद्धांत के कितने दृष्टिकोण है, तो दो दृष्टिकोण, एक तो परंपरागत दृष्टिकोण पुराना वाला और एक आधुनिक दृष्टिकोण नया वाला, ठीक है। तो हम दोनों को देख लेते हैं। कई बार इसमें कई बार जो प्रश्न है एग्जाम में वो इनमें अंतर पूछ लेता है कि परंपरागत दृष्टिकोण और आधुनिक दृष्टिकोण में अंतर बताइए राजनीतिक सिद्धांत के। तो देखिए परंपरागत दृष्टिकोण पढ़ लेते हैं। यह शास्त्रीय आधार पर मूल्यों और लक्ष्यों को महत्व देता है तथा इसमें राज्य व सरकार की उत्पत्ति, विकास, संगठन, प्रकार, राजनीतिक दल, राजनीतिक विचारधाराएं, सरकारों और संविधानों का तुलनात्मक अध्ययन, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, राष्ट्रीय प्रशासन आदि विषयों का अध्ययन किया जाता है। इस दृष्टिकोण के अनुसार राजनीतिक सिद्धांत का क्षेत्र सीमित है परंपरागत दृष्टिकोण के अंदर। तो परंपरागत दृष्टिकोण के अंदर ये तत्व शामिल होते हैं, इनका विशेष ध्यान रखा जाता है। जबकि जो आधुनिक दृष्टिकोण है उसमें क्या होता है, देखिए राजनीतिक सिद्धांत का क्षेत्र अत्यंत व्यापक है, इसके अंदर तो सीमित है। परंपरागत जो दृष्टिकोण है इसके अंदर सीमित है, लेकिन इसके अंदर आधुनिक दृष्टिकोण के अंदर इसका जो अध्ययन क्षेत्र है वो व्यापक कर दिया गया है। पहले इसके अध्ययन के छः उपक्षेत्र थे जो उन्नीस सौ सड़सठ में बढ़ाकर सत्ताईस कर दिए गए। इसके अनुसार राजनीतिक व्यक्ति और उनका व्यवहार, समूह संतुलन, शक्ति नियंत्रण, प्रभाव, संस्थाएं, प्रशासन, अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक सिद्धांत, विचारवाद, शोध पद्धतियाँ, सांख्यिकी सर्वेक्षण इत्यादि विविध विषयों को समाविष्ट किया गया है। कौन से दृष्टिकोण में? आधुनिक दृष्टिकोण में। तो अब आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि दोनों में अंतर क्या है, तो आपको ये बताना है कि जो आधुनिक दृष्टिकोण है वो सबसे अच्छा है और वो वैज्ञानिक ज़्यादा है, क्योंकि इसके अंदर जो तत्व है, जो क्षेत्र है वो ज़्यादा है, इसके अंदर ज़्यादा चीज़ें शामिल है, तो ये ज़्यादा मतलब एग्जैक्ट होगा, एग्जैक्ट मतलब एग्जैक्ट प्रूफ होगा एकदम राइट। तो आधुनिक दृष्टिकोण थोड़ा ठीक है परंपरागत दृष्टिकोण के हिसाब से। तो फिर प्रश्न आता है राजनीतिक सिद्धांत के पतन के कारण। इसका प्रश्न कम आता है मगर कई बार पूछ लेता है, आपकी किस्मत खराब हो तो पूछ भी सकता है। तो पतन के क्या क्या कारण है, तो देखिए राजनीतिक सिद्धांतों का पतन क्यों होता है।
तो पतन के ये जो कारण है, पहला तो है इतिहासवाद। इतिहासवाद का मतलब पुरानी परंपराओं के हिसाब से जो चल रहा आ रहा है, तो उसके कारण भी जो राजनीतिक सिद्धांत है वो ख़त्म हो जा रहे हैं। यानी कि हम जो भी चीज़ें हैं, जो भी सामाजिक सिद्धांत है, उनको मानते नहीं हैं और परंपराओं का हवाला देकर उनको नष्ट करने के प्रयास करते हैं। जैसे अभी मान लीजिए कोई नई परंपरा, नया कानून बनवाना है हमको, तो वो कानून कोई कई बार इस बार रिजेक्ट हो जाता है कि जो पुराना कानून है वो तो ऐसा था ही नहीं, तो इसलिए उस बार जो इतिहास कारण है वो इतिहासवाद है, वो भी एक कारण रहता है सबसे पहला कि भाई पुराना कानून तो ऐसा था ही नहीं, तो इसलिए जो नया कानून है वो कैसे लागू हो सकता है। तो ये पहला कारण था। दूसरा कारण है अत्यधिक तथ्यात्मकता। अत्यधिक तथ्यात्मकता का मतलब है अत्यधिक फैक्चुअल चीज़ें होती है, तो इस ह्रास का कारण उसकी अत्यधिक तथ्यात्मकता भी है। प्रारंभ में तो परंपरावादियों ने तथ्यों पर अत्यधिक महत्व दिया, जैसे ब्राइस ने अमेरिकी संविधान के संदर्भ में तथ्यों का पहाड़ खड़ा कर दिया और बाद में व्यवहारवादियों ने तो तथ्य और केवल तथ्य पर इतना आग्रह किया कि उसकी दिशा ही गायब हो गई। सिद्धांत विहीन और तथ्य उस जहाज के समान थे जिसके चालक का कहीं अता पता नहीं था। व्यवहारवाद में अलग अलग समस्याओं पर शोध होने लगे, परंतु सारे अध्ययन के सैद्धांतिक पक्ष की इस समय अत्यधिक उपेक्षा हुई। यानी कि जो तथ्य ही तथ्य वो पेश कर रहे थे, मगर इस तथ्य का कोई जड़ नहीं था, मूल नहीं थी। तो इस प्रकार ये इसका पतन का दूसरा कारण हो गया। यानी कि सब लोग फैक्ट बता रहे थे, तथ्य बता रहे थे, तो अत्यधिक तथ्यात्मकता हो गई थी, मगर उसका कोई मूल रूप से ढांचा नहीं था, उसकी कोई जड़ नहीं थी, उसका कोई केंद्र नहीं था। तो इस प्रकार ये इसका दूसरा कारण था पतन का। तीसरा कारण आ जाता है राजनीतिक वैज्ञानिकों की जो उद्देश्यहीनता है, यानी कि उसका कोई उद्देश्य नहीं था। तो देखिए कोबेन का मत है कि आज के राजनीतिक वैज्ञानिक उद्देश्यहीन हो गए हैं। प्लेटो और अरस्तु ने जिस समय लिखा था उनके मन में एक तड़प थी, उनके दिमाग में उद्देश्य था। प्लेटो और अरस्तु कौन थे? ये दार्शनिक थे, राजनीतिक विज्ञान के बहुत बड़े। ये आप पढ़ेंगे फाइनल ईयर के अंदर जब जाएंगे तो प्लेटो और अरस्तु को अच्छे से पढ़ेंगे, इनके दार्शनिक वगैरह। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं राजनीतिक विज्ञान के अंदर। तो ये जब लिख रहे थे सिद्धांत वगैरह, तो उनके समय उनके दिमाग में उद्देश्य था और इनके जो दिमाग में थी उनके मन में तड़प थी। वह तत्कालीन व्यवस्था के स्थान पर एक नवीन प्रकार की व्यवस्था की स्थापना करना चाहते थे, परंतु जो आज के जो वैज्ञानिक है, दार्शनिक है, वो उनमें ना तो तड़प है ना ही उद्देश्य है। प्रारंभ में तो इतिहासवादियों ने इसे नष्ट किया और बचा लिया, उसे विज्ञानवादियों ने समाप्त कर दिया। इन कारणों से भी राजनीतिक सिद्धांत की अत्यधिक क्षति हुई। तो ये तीसरा सबसे बड़ा कारण था पतन का, ये कारण है था क्या। फिर चौथा जो आता है पॉइंट, सामाजिक विज्ञानों की सापेक्षता। राजनीति विज्ञान के सिद्धांत के पतन का कारण सामाजिक विज्ञानों की सापेक्षता भी रहा है। तो क्या चाहिए और क्या है, इन दोनों के बीच जो द्वंद्व चला उससे द्वंद्व में क्या होना चाहिए को सदा के लिए त्याग दिया गया। यानी कि ये कारण बता रहा है कि भाई हमें सामाजिक जो समझौते होते हैं वो किस चीज़ पर आधारित होते हैं कि भाई क्या चाहिए और है क्या, अभी हमें बनाना क्या है और हमारे पास है क्या। तो इन दोनों के बीच में जो चीज़ है वो क्या होना चाहिए वो चीज़ गायब हो गई।
भाई हमें क्या होना चाहिए वास्तव में, वो तो गायब हो गई। तो इसलिए जो सामाजिक समझौते का सिद्धांत है वो भी धीरे धीरे क्या है कि पतन की ओर बढ़ता चला गया, ठीक है। और आधुनिक प्रवृत्तियाँ इसका पांचवा कारण है, ठीक है। फिर ये तो अपना सामाजिक समझौते से संबंधित जो भी चैप्टर है वो ख़त्म हो चुका है और इससे संबंधित इन्हीं में से प्रश्न पूछा जाएगा आपसे। तो कौन कौन से प्रश्न पूछे जाएंगे, छोटे वाले प्रश्न कौन से पूछे जाएंगे वो देख लेते हैं। तो छोटे वाले प्रश्न में देखिए, राजनीतिक सिद्धांत की परिभाषा व अर्थ समझाइए, तो ये प्रश्न बन सकता है। तो इसका अर्थ ये है, राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक घटनाओं, तथ्यों और अवलोकन अवलोकन पर आधारित निष्कर्षों के समूह को कहते हैं। अर्थात राजनीतिक सिद्धांत के द्वारा सामाजिक व्यवस्थाओं और आदर्शवादी समाज का विवेचन किया जाता है। किसके द्वारा? राजनीतिक सिद्धांत से। यानी कि हम कल्पना करते हैं कि एक अच्छा समाज हो, आदर्शवादी समाज हो और समाज के अंदर जो व्यवस्थाएं हैं वो बहुत ही अच्छी हो, ठीक है। तो इसी को हम राजनीतिक सिद्धांत कह सकते हैं, उसका अर्थ इसी को हम मान सकते हैं। फिर इसके पतन के दो कारण तो हमने बताए, राजनीतिक सिद्धांत के पतन, एक तो इतिहास के कारण पतन हो जाता है, एक जो उद्देश्य नहीं है लोगों के पास, मतलब जो आधुनिक वैज्ञानिक है उनके पास उद्देश्य नहीं है, तो यह भी कारण है। तीसरा आधुनिक प्रवृत्तियाँ जो भी आजकल की जो भी चल रही है वो सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये कारण हो गई दो तीन, आप कोई भी बता सकते हैं पॉइंट्स के हिसाब से। फिर परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत की दो विशेषताएं लिखी है। तो परंपरागत जो राजनीतिक सिद्धांत है पुराने वाला, वो कल्पना पर आधारित है, और जो दूसरा है उसकी विशेषता वो है तथ्यों और मूल्यों को अंतर संबंधित करता है, यानी कि तथ्य और मूल्य उनके दोनों आपस के अंदर डिफरेंस पैदा करते हैं परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत के अंदर। वही जो आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत है उसके अंदर तथ्यों और मूल्यों को वो भी क्या करता है, अलग अलग करता है, और अनुभव पर आधारित विषय पर अध्ययन किसमें होता है, आधुनिक जो दृष्टिकोण है राजनीतिक सिद्धांत उसके अंदर, ठीक है। यानी इसके अंदर अनुभव को ज़्यादा महत्व दिया जाता है, तो अनुभव और जो तथ्य वगैरह है उन सबको मिलाकर आधुनिक जो राजनीतिक सिद्धांत है वो बनता है। तो ये इसकी विशेषता हो गई। फिर राजनीतिक सिद्धांत के प्रकार आपको पता थी, परंपरागत और आधुनिक दृष्टिकोण वाला सिद्धांत, ठीक है। फिर इसमें अंतर पूछेगा तो अंतर ये देखिए कि जो पर, परंपरागत मान्यताओं के दो आधार पर करते हैं तो इसे परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत कहा जाता है, किंतु जब हम राजनीतिक विज्ञान का अध्ययन आधुनिक परंपराओं के आधार पर करते हैं तो इसे आधुनिक राजनीतिक विज्ञान का जात कहा जाता है कहा जाता है। राजनीतिक विज्ञान के अध्ययन की दो शाखाएं, परंपरागत और आधुनिक। परंपरागत राजनीतिक विज्ञान कल्पनात्मक है, जबकि आधुनिक राजनीतिक विज्ञान व्यवहार परक है और वैज्ञानिक है। यानी कि पहली तो कल्पना पर आधारित है पुरानी वाली, और नई वाली जो है वो वैज्ञानिक है और एक व्यवहारिक है, ठीक है। तो ये अपना टॉपिक पूरा हो गया है। पहला आप कह सकते हैं लेसन कह सकते हैं या फिर पहला चैप्टर कह सकते हैं। तो इसके बाद हम दूसरा वीडियो जल्द लेकर आएंगे, तो बने रहिएगा चैनल पर। और वीडियो कैसा लगा, क्या समस्या है और क्या मुझे सुधार करना चाहिए वो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताया कीजिएगा, ताकि मैं और भी क्लासेज में इंप्रूवमेंट कर सकूं अपने ज्ञान में और अपने कंटेंट के अंदर, ठीक है। तो उम्मीद है कुछ हेल्प होगी आपकी। धन्यवाद, मिलते हैं फिर। जय हिंद, जय भारत।